ये perception की दुनिया बहुत अद्भुत है। यहाँ जो भी चीज़ें हैं, जो भी जानवर है, प्राणी है, आदमी है, जिसका भी शरीर है, उसने उसी किस्म का perception किया था, इसलिए उसको उसी किस्म का शरीर मिल गया। किसी ने सुंदर दृश्य को देखने का विचार किया, इसलिए उसको सुंदर आँख मिल गई। किसी ने सुंदर भोजन खाने का विचार किया तो उसको जिह्वा मिल गई। किसी ने सहवास करने की इच्छा रखी तो उसको जननेंद्रिय मिल गई। ये जो हम हमारा पूरा शरीर है, यह हमारी इच्छाओं के द्वारा निर्मित है और उसी किस्म का शरीर हमको मिलता है। जानवर उसी किस्म का विचार करते हैं, उसी किस्म का perception उनको है, तो उसी किस्म का शरीर उसको मिल गया। जो ज़्यादा क्षुद्रता में रहने के लिए इच्छा रखता है, उसको क्षुद्र शरीर मिल गया। जो दुर्गंध को ज़्यादा पसंद करता है, उसका शरीर भी दुर्गंध से भरा हुआ, दुर्गंध को अच्छा मानने वाला ऐसा शरीर मिल गया। तो ऐसे कीड़े मकोड़े कितने हैं दुर्गंध को अच्छा मानते हैं। इनमें से आदमी का शरीर थोड़ा सौंदर्यपूर्ण है, आदमी सुंदरता चाहता है, इसलिए उसको थोड़ा सुंदर शरीर मिला, सुंदर आँख मिली। मगर ये भी है तो शरीर ही, इसलिए आदमी का शरीर भी जानवर से अलग नहीं होगा। एक शरीर होने में जो भी काम, क्रोध, लोभ, मैथुन इत्यादि की आवश्यकता होती है, वो जानवर के शरीर में भी होगी, आदमी के शरीर में भी होगी। इसलिए आदमी भी जानवर की जैसी ही perception में जीते हैं, इसलिए आदमी जानवर हो जाते हैं। आप देखें ना, आदमी कोई आठ दस प्रतिशत ही होंगे जो थोड़ा अच्छे होंगे, इनमें से फोर्टी फिफ्टी परसेंट तो ऐसे आदमी हैं विश्व में जो अत्यंत क्रूर है, जानवर से भी नीचे है। वो कुछ ईगो के लिए किसी का मर्डर कर देंगे या सुसाइड कर देंगे या भ्रष्टाचार कर देंगे, खुद के स्वार्थ के लिए दूसरे को दुख देंगे। तो ये संख्या बहुत ज़्यादा है।
इसलिए आदमी का शरीर में भी उत्कृष्ट perception नहीं होता है, हाँ उसकी संभावना होती है। इसलिए आदमी का शरीर होना, शरीर में आदमी को पैदा होना ये बहुत बड़ी बात नहीं है। जैसे हम सोचते हैं कि आदमी है तो बहुत बड़ा हो गया, श्रेष्ठ हो गया, ऐसा नहीं है। आदमी का शरीर को पाकर भी अगर कोई क्रिएटिव नहीं होता है, उसके भीतर मानवता पैदा नहीं होती है, adhyatm पैदा नहीं होता है और लुछाचुणी में जानवर की जैसी वृत्तियों में ही जीता है, मूर्खताओं में और मूर्छा में ही जीता है, तो उस आदमी को आदमी का शरीर मिलने से भी कुछ लाभ नहीं है। तो ये इतनी बड़ी बात नहीं है। और इनमें से आदमी जानवर के शरीर होना बहुत अच्छा हो सकता था। अगर कोई दुष्ट आदमी को अगर नहीं होना था तो भी कोई कमी नहीं होती, अच्छा ही होता। मगर आदमी के शरीर में वो संभावना है, अगर वो चाहे, उसको सद्बुद्धि आए तो perception से बाहर आ भी सकता है, वो चेतना की भी यात्रा कर सकता है, स्वप्न की ही नहीं। और ये संभावना है, ये बहुत कम लोगों के पास ये संभावना होगी। तो वही आदमी सौभाग्यपूर्ण हो जाता है, उसको ही ये आदमी का शरीर मिलने से वरदान साबित हो सकता है। नहीं तो एक आदमी का पूरा जीवन क्या है, एक perception से ज़्यादा कुछ नहीं है। सत्य ही वहाँ कुछ होता नहीं और उसको ही सत्य मान के जीने और मरने लगे। जैसे कि स्वप्न में वहाँ सत्य कुछ है नहीं, सब झूठा ही झूठा है। और झूठे को सच मानकर स्वप्न देखते गए, देखते गए और भागते गए, घबराते गए। दिन की दुनिया में भी आप देखें, ये जो लोग होते हैं कैसे जीते हैं, स्वप्न में ही जीते हैं। उनको क्या चीज़ महत्वपूर्ण लगती है, किसके पीछे वो भागते हैं। कोई पद के पीछे भाग रहा है, कोई पैसे के पीछे भाग रहा है। और कितना स्वप्न है, एक कोई आदमी एक छोटा सा इलेक्शन जीत ले किसी गांव का या किसी एक ऑफिस का या एक स्कूल का, तो वो इतना खुश हो जाता है, इतना उसको वैल्यू देता है। वो विजय का उत्सव मनाएगा, पार्टी दिलाएगा, अपना सामाजिक संजाल में प्रचार करेगा। लगता है वो आदमी उस छोटा सा गांव में कुछ छोटा सा इलेक्शन जीतने के कारण उसको बहुत कुछ मिल गया, इतना उसको वैल्यू दे रहा है, तो इसका अर्थ क्या है? क्या वो स्वप्न देख रहा है? क्या ये सच है? ये सच तो नहीं हो सकता, क्योंकि कितने बड़े बड़े पद होते हैं, उन पदों में जाने वाला भी दुखी दिखाई देता है, परेशान दिखाई देता है, अपूर्ण दिखाई देता है। ये सब perception में जी रहे हैं। और कैसा कैसा न्यूज़ सुन सुनाए सुनना पड़ता है, कहीं बलात्कार हो गया, किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, और ये सब चीज़ें perception है, कुछ इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। किसी ने किसी को कुछ कह दिया और उसको वो बुरा लगा और बदले में दोनों के बीच में झगड़े हो गए और एक ने दूसरे का मर्डर कर दिया, और बात कुछ घटी हुई नहीं थी, केवल विवाद था। तो विवाद क्यों होता है? क्योंकि हर एक आदमी खुद का जो perception है उसको ही सच मानता है और दूसरे को सच नहीं मानता है। क्योंकि अगर वो जो मानता है वो सच ना हो तो वो मूर्ख साबित हो जाएगा। तो इसीलिए हर एक आदमी अपने को ठीक साबित करेगा। वो जो मानता है, जो वो सोचता है, वो ही सही होना चाहिए। दूसरों को, दूसरे को भी उसको मानना चाहिए उस सच को। तो इसी तरह समाज बन गया, देश बन गया। शोषक करने वाले जो भी ये नेता होते हैं, पॉलिटिशियन होते हैं, ये वही आदमी है जो अपने perception को इतना ज़्यादा वैल्यू देते हैं, वो दूसरे को भी उसको सच मानने के लिए राजी करवा देते हैं और वो नियम लाद देते हैं, और वो खुद ने ही सोचा था। जीवन में क्या सच है, क्या झूठ है, इसको अगर नहीं जानेंगे तो झूठ में आप पड़ जाएंगे, तो perception में आप पड़ जाएंगे। झूठी दुनिया को आप जिएंगे, झूठी दुनिया पर विश्वास करेंगे। इस दुनिया में आप एक लक्ष्य बनाएंगे, मिशन बनाएंगे, जीने के लिए आधार बनाएंगे। जो भी आधार बनाएंगे वो आधार झूठ पर आधारित होगा, वो कितना ही अच्छा क्यों ना हो। जैसे कोई स्वप्न देख रहा है और स्वप्न में अन्याय के विरुद्ध लड़ने के लिए उसने विद्रोह शुरू कर लिया और वो विद्रोह कर रहा है, तो काम तो बहुत अच्छा कर रहा है समाज सुधारने का, मगर वो स्वप्न में कर रहा है। खुद ने ही उसने पैदा किया वो संसार। और लोग क्या क्या मान रहे हैं, किस किस बात को सच मान रहे हैं। कोई किसी मंदिर को, किसी मस्जिद को और किसी मूर्ति को भगवान मान रहा है और वहाँ पर जाकर दया की भीख मांग रहा है, पूजा पाठ कर रहा है और इतना वैल्यू दे रहा है उस पत्थर को जिसके भीतर कुछ प्राण ही नहीं, कुछ है ही नहीं, और उसको वो भगवान मान रहा है और उसको दूर से उसके नीचे पैर रख देता है, सम्मान दे रहा है उसको। मगर जब बाहर आता है तो किसी आदमी को दो कौड़ी का मानता है, उससे झगड़ जाता है, मगर वो किसी मूर्ति को मान के आ रहा है। तो कितना अंधविश्वास है। और उसके घर के आगे भी बहुत सारे पत्थर हैं, उन पत्थरों में भी वो भगवान देख सकता था अगर उसके पास दृष्टि हो तो, मगर उन पत्थरों को कुछ वैल्यू ही नहीं देगा। तो एक ही पत्थर जो किसी निश्चित मंदिर के भीतर रखा हुआ है, वही पत्थर के आगे वो झुकेगा। तो क्या हम दिन में भी स्वप्न नहीं देख रहे हैं? स्वप्न में क्या होता है? स्वप्न में भी ऐसे ही होता है, कुछ होता नहीं, सत्य काल्पनिक दुनिया होती है, विचारों की दुनिया होती है। विचार स्मृति पैदा कर देते हैं, छवि निर्माण कर देते हैं और भीतर पिक्चराइजेशन हो जाता है विचारों का, विजुअलाइजेशन हो जाता है और भीतर हम वो चित्र देखते हैं और उन चित्रों को इतना बहुमूल्य मानते हैं कि ये सच है और उसी में जीने लगते हैं और स्वप्न में ये दिखाई दे दिया, वो दिखाई दे दिया आपको। दिन में भी है यही हो रहा होता है। दिन में भी सुबह से शाम तक हम जो जो सोचते हैं, जिनके पास जो जो भी बात करते हैं, जिन जिन चीज़ों को वैल्यू देते हैं, क्या ये स्वप्न की दुनिया नहीं है? क्या क्या हम वैल्यू देते हैं? फलाना ने ये कर लिया, वो कर लिया, ये बड़ा आदमी बन गया और मैं अभी तक नहीं बन पाया, तो उसको हम बड़ा आदमी मानते हैं। बड़ा आदमी है कि नहीं है ये आप खुद ही स्वप्न perception कर रहे हो, आप उसको बड़ा आदमी मान रहे हो, मगर वो बेचारा खुद ही परेशान है, वो किसी दूसरे को बड़ा आदमी मान रहा है। आप जिसके आगे झुक रहे हो भगवान मान के, वो खुद ही इतना परेशान है, वो किसी दूसरे के आगे झुक रहा है। वो फिर जिसके आगे झुक रहा है वो भी किसी दूसरे के आगे झुक रहा है।
तो सच कहीं पर है ही नहीं, कोई भी बड़ा आदमी है नहीं। मगर हमने perception कर लिया, हमने मान लिया ये बड़ा आदमी है, ये सच आदमी है, इसने ऐसा क्यों कहा, आगे मेरे साथ ये होगा। जो भी हम सोचेंगे वो सब स्वप्न की तरह ही सोचेंगे फिर, क्योंकि आधारभूत बात ही झूठ थी। स्वप्न झूठ इसलिए, स्वप्न में सच चीज़ दिखाई दे तो भी झूठ है, क्योंकि उसका आधार ही झूठ है, उसका जो लोकेशन है वो सच नहीं है। तो दुनिया में वही आदमी सौभाग्यशाली है, उसी को ही आदमी का शरीर मिलने से फायदा हुआ जिसने इस perception की दुनिया से बाहर आने का चेष्टा की, उसका उपाय किया, उसका सत्संग किया, उसको ध्याता ध्याया और फिर perception से बाहर सच की दुनिया को जिसने अनुभव किया उसी ने ही जीवन को जाना। इससे अलावा इस दुनिया में जो भी आप महत्वपूर्ण मानेंगे वो सब स्वप्न ही होगा। जैसे कोई मानता है कि जीवन मेरा सफल तभी सफल तभी होगा जब मैं इतनी करोड़ रुपया कमाऊंगा और ये ये करूंगा। कोई मान रहा है अपने जीवन को सबसे बड़ा मिशन तब पूरा होगा जब हम इस कुर्सी में पहुंच जाएंगे। तो कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कह रहा है तभी मेरा जीवन सफल होगा जब इस आदमी से शादी कर ले, प्यार हो जाए। तो लोग क्या-क्या मान रहे हैं जीवन के मिशन को, मगर जिसने जीवन का ये मिशन मान लिया कि इन सब स्वप्नों से, परसेप्शनों से बाहर आकर सच की दुनिया कैसी है उसको जानना है, तो वो जिसने उस यात्रा में जो आगे बढ़ा उसी ने ही जाना। इस यात्रा में आपको सच जान के न कुछ पद प्रतिष्ठा मिलेगा, न कुछ धन संपत्ति इत्यादि मिलेगी, न कोई आदमी आपसे मिल जाएगा, आप जो चाहोगे वो मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको केवल एक ही बात मिलेगी कि आप स्वप्न से जागे, उससे ज़्यादा आपको कुछ मिलने वाले नहीं। उससे ज़्यादा अगर आप चाहेंगे तो आपको खुद खुद प्रयास करना होगा। ये ऐसी बात है जिसे आप स्वप्न देख रहे हैं, तो स्वप्न देखने के बाद जब आप जागते हैं तो जागने से आपको क्या मिलता है? जागने से क्या आपको भूख मिटती है? जागने से क्या आपको पैसे मिलते हैं? जागने से आपको एक ही बात मिलती है, आपका स्वप्न टूटता है और आप दूसरी दुनिया में प्रवेश करते हो जो सच की है।
मगर ये भी सच की दुनिया तो है नहीं, मगर स्वप्न के लिए तो ये सच की दुनिया है। इससे भी और ज़्यादा सच की दुनिया वो होगी जहाँ perception विदा हो जाएंगे, क्योंकि स्वप्न में पूरे ही perception है तो विपन में फिफ्टी परसेंट स्वप्न है, फिफ्टी परसेंट वास्तविक दुनिया होती है। और वो वास्तविक दुनिया भी इसी इंद्रियों के द्वारा दिखाई देने वाली दुनिया होगी। मगर जो आध्यात्मिक दुनिया है वो इंद्रियों के द्वारा जानने वाली दुनिया नहीं होगी, वो अतीन्द्रिय के द्वारा अनुभव होने वाला सत्य है। तो आपको निर्णय करना होगा कि आपको जीवन का क्या मिशन चाहिए, क्या आपको ज़्यादा पैसा इकट्ठा करना है, क्या बड़े पद पर पहुंचना है, वही आपका मिशन है, या आपको जागना है। तो जागने का यही अर्थ होता है कि आप perception से बाहर आए। Perception से बाहर जब हम आएंगे तो कुछ भी perception बचेगा नहीं, तो जो वो होगा वो सत्य का अनुभव होगा। सत्य का अनुभव को, कोई perception नहीं है, कोई मानी हुई बात नहीं है। Perception का अर्थ है पूरे मानी हुई बात, वो सच नहीं है, आपने मान लिया। जैसे आप कहते हो मैं इंडियन हूँ, ये सच नहीं है, ये मानी हुई बात है, आपने मान लिया कि आप इंडियन हो। अगर आप मानते हैं मैं मुस्लिम हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ, तो पाकिस्तानी हो जाते। और बहुत सारे लोग हैं जो इंडिया से माइग्रेशन करके पश्चिमी देशों में रह रहे हैं और वो अब कह रहे हैं कि वो हम यूरोपियन है, वो अमेरिकन है। तो आप अमेरिकन है, यूरोपियन है, भारतीय है, क्या है, जो भी आप कहते हो वह है एक perception आपने माना, वो सच नहीं है। तो perception इसके आधार में सभी कुछ perception हो जाता है, क्योंकि सभी कुछ हमने मान के ही रखा है। जैसे हम मानते हैं, कोई कहते हैं हमको कि आप कौन हो, तो हम कहेंगे जो हम व्यवसाय करते हैं या जो हमारा नाम है वो हम कहते हैं, मगर वो भी एक मानी हुई बात है, वो, वो perception ही हो गई। जैसे आपका नाम है रमेश, तो आपका नाम रमेश होना ये एक perception, ये एक मानी हुई बात है, ये सच नहीं है। आपका नाम रमेश होना चाहिए ये जन्मजात नहीं है, आपके निधार में वो लिख कर वो आया नहीं। आप पैदा होने के नौ दस दिन के बाद लोगों ने डिसीजन कर लिया कि आपको क्या नाम दें, और दूसरे का डिसीजन ही है आपका नाम, इसीलिए वो पूरे ही झूठे। आप खुद ने भी नहीं रचा, ये भी अद्भुत बात है ना। नाम है आपका और आपका नाम क्या है वो दूसरे निर्धारित करते हैं, और आप जीवन भर मानते जाते हो कि वही आप हो। जो दूसरों ने माना वो खुद से भी, खुद ने भी नहीं माना वो, वो तो इतना perception हो गया। मगर इन सभी perception हम जिएंगे जीवन भर, हम कहते रहेंगे कि मैं रमेश हूँ।
और वो नाम रमेश दूसरों ने तय किया था, वो ब्राह्मण ने, आपके माँ ने, आपका अभिभावक जो भी है, उन्होंने निर्णय कर लिया तो क्या आपका नाम ठीक होगा। आधुनिक हिसाब से भी वो देखते हैं, परंपरागत धार्मिक हिसाब से वो देखते हैं, तो आपका नाम वो नाम रख देते हैं। और इस perception का मूल perception ये है कि आप अपने को मैं मानते हो, ये भी एक मानी हुई बात है। मैंने कहा सच और झूठ में क्या फ़र्क होता है। झूठ कभी भी मानी हुई होती है, जो चीज़ मानी हुई है वो झूठ है, जो अपने आप है वो सच है। ये झूठ और सच का ये सबसे महत्वपूर्ण और वैज्ञानिक सूत्र है, परिभाषा है। तो झूठ का अर्थ है आपने माना, तो आप अपने को कहते हो मैं, जो आप अपने को मैं कहते हो वो एक मान्यता है, मानी हुई बात है या सच है या अपने आप है, इसको देखिए आप। और आपका जो नाम है वो दूसरों ने रखा हुआ है और आपने मैं जो कहते हो आप खुद ने रखा हुआ है, इतना फ़र्क है। ये दोनों ही आपका नाम है, एक नाम है आपका मैं, एक नाम है आपका रमेश या रीता। रमेश या रीता बाहर के लोगों ने रख दिया और जब वो आपको बुलाएंगे तो बुलाने के लिए आपका वो नाम कहेंगे, मगर आप जब खुद से बात करेंगे, खुद को पहचानेंगे तो आप वो नाम तो नहीं कहेंगे, आप मैं प्रयोग करेंगे और आप कहते रहेंगे मैं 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 मैं। और दिन भर जो भी हम सोचते हैं उसी मैं को केंद्र में रखकर सोचते हैं, मैंने ऐसा क्यों कहा, मुझे ये होगा नहीं, होगा कि नहीं होगा, मैं कैसे करूँ, मुझे ही ऐसा क्यों हुआ, तो उसके सेंटर में होगा मैं। जबकि मैं क्या था, एक नाम था, वो झूठ था, perception था, और वो भी आपने दूसरों के द्वारा ही सीखा, आपने खुद ही आप उसको प्रयोग करते हो उस नाम को खुद के लिए, मगर वो भी आपने दूसरों से ही सीखा, क्योंकि दूसरे लोग भी अपने को मैं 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 कहते हैं, आप भी अपने को मैं कहने लगे। तो ये मैं कहना ये एक मानी हुई बात है, वो सच नहीं है, मगर हमको लगता है ये मैं सच है। तो मूल मुद्दा यहीं पर है, perception का मूल कारण यही है। ये स्वप्न का मूल कारण यही होता है कि आप एकदम से अचेतन की दुनिया में पहुंच जाते हैं और आपका जो चेतन है वो एकदम बंद हो जाता है। चेतन इधर बंद, उधर स्वप्न की दुनिया खुली।
ऐसे ही फिर आप स्वप्न देखेंगे। ऐसे ही आपने खुद को कहा कि मैं, तो मैं कहने से फिर एक स्वप्न की दुनिया आपकी खुली जो perception पर आधारित हुई। फिर इस मैं के कारण आप दूसरे को कहेंगे तू, इस मैं से दूसरे को रिलेशन बनाएंगे आप। किसी को कहेंगे मेरा बेटा, किसी को कहेंगे मेरा पति, किसी को कहेंगे मेरा बाप, तो मेरा तैयार हो जाएगा। तो दूसरा perception शुरू हो गया, मैं से मेरा। और मैं और मेरा ये दोनों के बीच में जब कन्फ्लिक्ट होगा, क्योंकि कन्फ्लिक्ट तो होगा ही, सबका अपना अपना perception है। आप उसको कहेंगे मेरी पत्नी, वो आपको कहेंगे मेरा पति, तो वो भी आपको देखने के लिए अपनी एक दृष्टि बनाएंगे, आप भी उसको देख, मगर दोनों की जो आपकी perception होगी, स्वप्न होगा, बिल्कुल उल्टा होगा। फिर दोनों के बीच में संघर्ष होगा। तो फिर आप इस संघर्षों में जिएंगे। और हमारा संसार क्या है? मैं से पैदा किया हुआ मेरा के बीच में जो भी संघर्ष है, वो संघर्ष भी स्वप्नों के कारण, अलग-अलग स्वप्नों के कारण, तो उसी को हम सच मानेंगे। और फिर कोई कहेगा आपको कुछ तो आपको बुरा लग जाएगा, क्योंकि आप सच मानेंगे ना उसको। जैसे स्वप्न में कोई आपको मारेगा तो आप सब स्वप्न में रोने लगेंगे, ऐसे ही दिन में भी कोई आपको कुछ कह देगा, कोई आपको कह देगा बहुत मूर्ख है, मूढ़ है, तो आपको उतना ही दुख लग जाएगा जितना स्वप्न में होगा। मगर ये दुख जो आपको मिला ये रियल दुख नहीं है, ये स्वप्नों के द्वारा पैदा हुआ, perception के द्वारा पैदा हुआ दुख है। इसलिए हमारा जो भी दुख होता है वो perception के द्वारा पैदा हुआ होता है। इसलिए हम दुख से हम तत्काल ही बाहर आ सकते हैं। असल में दुख होता ही नहीं, हमको लगता है ये दुख बहुत बड़ा है, मुझे बहुत जटिलता के साथ इसने घेर के रखा है, मगर ये दुख होता तो ऐसा ही दुख होता जैसे स्वप्न में होता है। जैसे रात आप स्वप्न देखते हो तो वहाँ भी दुख होता है। आपको किसी टाइगर ने अटैक कर लिया तो आप भयंकर चिल्लाएंगे, आपको बहुत पीड़ा होगी, और पीड़ा तो होगी, मगर जब आप जागेंगे तब वो पीड़ा होगी ही नहीं, कहाँ चली जाएगी। आप जब जाग जाएंगे तो वो पीड़ा स्वप्न की एकदम से ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि स्वप्न की पीड़ा थी। तो ऐसे ही जो भी हमारे जीवन में पीड़ा होता है वो सब perception के द्वारा पैदा हुआ पीड़ा होता है। तो मैं कहना ये perception है, और फिर perception के भीतर perception होगा, मेरा तैयार होगा, और क्या ठीक क्या बेठीक है सब। तो परसेप्शनों से बाहर अगर आना हो तो हमको मानना छोड़ना होगा।
ये नहीं कहता कि अध्यात्म आपको कि आप ये मानो, क्योंकि कुछ भी आप मानोगे तो उससे perception पैदा हो जाएगा। आपको कह दे कि भगवान को मानो तो फिर perception आप पैदा कर देंगे, क्योंकि वो भगवान है कहना वो भी मानना ही है, वो आपने जाना हुआ तो नहीं है। इसलिए अध्यात्म जो कहता है आपको मानो वो झूठ है। रियल अध्यात्म वही हो सकता है जो आपको कुछ भी मानने की सलाह नहीं देगा। वो आपको कहेगा जो कुछ भी आप अनुभव कर रहे हैं वो सब झूठ है, वो perception है। तो इसलिए आप जानो perception को, और जब आप जानोगे perception है तो आप perception से बाहर आ जाएंगे। जैसे रात स्वप्न देख रहे हैं आप, अगर स्वप्न में आप जानोगे कि आप स्वप्न देख रहे हैं तो आप स्वप्न से बाहर आ जाएंगे। जैसे आप जंगल में आपको टाइगर अटैक कर रहा है, अचानक से आपको पता चल गया कि ये तो स्वप्न देख रहे हैं आप, तो वो टाइगर एकदम से विदा हो जाएगा, वो दुख भी विदा हो जाएगा, आप एकदम से जाग जाएंगे। तो इन सभी परसेप्शनों से आप एक झटके में भी बाहर आ सकते हैं अगर आप जागने के लिए तैयार हो तो। जागने के लिए जो भी उपाय हम करते हैं उसी को ध्यान कहते हैं। ध्यान का यही अर्थ है वो है कि आप चुपचाप बैठो और कुछ भी मत मानो, किसी पर भी विश्वास मत करो, और जो भी आपको हो रहा है उस उसको जानो कि वो perception है, वो झूठ है, उससे थोड़ा दूरी बनाओ, उसका ऑब्जर्व करो। इसी को j krishnamurti कहते हैं चॉइसलेस अवेयरनेस। तो चॉइसलेस होकर आप बैठ जाओ, जो भी आपके शरीर में, मन में, विचार में जो कुछ घट रहा है वो सब स्वप्न घट रहा है। तो आप इसको जानो कि ये सब स्वप्न घट रहा है मेरे जीवन में, तो इसको मैं देखूं कि क्या-क्या घट रहा है। ये बिल्कुल अलग बात है ना। आपके मन में विचार चला किसी दुश्मन का और आप एकदम से उसको ख्याल में लाकर पीड़ित हो गए, ये एक बात हुई perception की। और चॉइसलेस अवेयरनेस की बात ये हो गई कि आपके मन में एक दुश्मन का ख्याल आया और आपने भीतर भीतर ही कह दिया कि ये तो स्वप्न है, perception है, न कोई मैं हूँ न कोई मेरा दुश्मन है, मगर मेरे मन में ये perception छिपा पड़ा है तो इसको मैं आने दूँ, तो उसका ऑब्जर्व कर लो। अपने परसेप्शनों को ऑब्जर्व करना है, अपने शरीर को ऑब्जर्व करना है, अपने मन को ऑब्जर्व करना है। शरीर में जो कुछ भी आपको पीड़ा हो रहा है, संवेदना उठ रही है, तो उसको ऑब्जर्व करना है, उसको जानना है कि ये सब perception के द्वारा हो रहा है, ये सच नहीं है। तो आप इसको सच मानते हो, इसके कारण आप पीड़ित हो जाते हो ना।
तो बाहर आने का और कोई फार्मूला नहीं होता adhyatm में, ज्ञान या प्रज्ञा ही होती है। तो प्रज्ञा को लाओ, जानो कि ये सब स्वप्न है। जब आप जानो कि स्वप्न है तो आप उतना पीड़ित नहीं होंगे। जो जितना सच मानता है वो उतना पीड़ित होता है ना। जैसे किसी ने किसी को धोखा दे दिया तो किसी ने उसको इतना सच माना कि उसको धोखा देना नहीं चाहिए था, तो जितना उसको वैल्यू देगा वो उतना पीड़ित होगा। जैसे एग्जाम में कोई फेल हो गया, फेल होने को इतना वैल्यू देगा कोई, पास होने को जो जितना ज़्यादा वैल्यू देगा उतना वो पीड़ित होगा। सभी लोग उतने एक साथ पीड़ित नहीं होते, सभी को कितने कितने लोग धोखा दे रहे होते हैं, मगर सभी तो सुसाइड नहीं करते। जो ज़्यादा सच मानता है वो उतना पीड़ित हो जाता है। तो आप पीड़ा में हो तो ज़्यादा सच मान रहे हो अपने शरीर को, अपने को, अपने मैं को ज़्यादा सच मान रहे हो। तो सच मा, मत मानो, झूठ जानो और देखो क्या हो रहा, क्या हो रहा होता। आप इसको वैल्यू नहीं दोगे तो इसका बल कमजोर हो, कमज़ोर हो जाएगा और आप इससे मुक्त होने लगे और कुछ भी perception आपके भीतर बचेगा नहीं। सभी परसेप्शनों को आप देख गए, जा देखने लगे तो आप दृष्टा हो गए। Perception तो दृश्य हो गया, आप हो गए दृष्टा, तो आप परसेप्शनों से बाहर आ गए। तो सभी परसेप्शनों से बाहर आने की ये विधि है ध्यान। मित्रों, ऐसा कुछ प्राइवेट ध्यान जो आपको परसेप्शनों से बाहर आने के लिए मदद करती है, तो उनको अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पर chat कर सकते हैं। उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, दिया हुआ है।